अलो फ्रेंड्स वेलकम तो ट्रेडिंग होनर आज हम इस वीडियो में हिंडाल को लिम्टिट का Q1 FY21 का रिजल्ट इसकस करेंगे यह आप हमारा डिस्क्लेमर देख रहे हैं जो कि हमारी वेबसाइट www.tradinghonor.com पर भी एविलेबल है अभी आप अपनी स्क्रीन पर जो रेट्स देख रहे हैं यह आज के यानि की 14 अगस्त के क्लोजिंग के रेट हैं और यह 184.95 पर बंद हुआ है जो लगबग की 1.40 उपर बंद हुआ है एक 45 पर से उपर जा करके बंद हुआ है पॉइंट 76 परसेंट बढ़ करके बंद हुआ है और इसके रिजल्ट हम डिस्क्रस करेंगे यहां पर आपको बताने कि इसका रिजल्ट आज ही आया था मार्केट आवर्स में इसका रिजल्ट आया था और उसके बाद में इसमें एक तल्किसी पेजी नजर आई है इसकी जो भी रिजन्स हैं और इसका क्या इंपेक्ट होगा आगे चल करके इस रिजल्ट का वो सब हम इस वीडियो में डिसक्स करेंगे लेकिन सबसे पहले हम एक आए सब्सक्राइब कि यहां पर हम चलते हैं एक साल के पर्फर्फर्मेंस पर तो यहां पर आप देखिये कि एक साल पहले इसका जो हाई था आज ही के दिन वह था 180.30 और आज इसमें 189.45 बनाया है यह मैं नसी की बात कर रहा हूं यानि कि लगभभग 5% का इसमें हुआ है उन लोगों के portfolio में जो इस share को hold करते थे तो ये एक अच्छी बात है ये एक value company है और इसमें जो investment है वो long term के लिए low करते हैं mutual funds और FII में invested रहती हैं तो एक कहना चाहिए कि solid performance वाली company है और ये जो अभी up-down आते रहते हैं जैसे कि COVID-19 की problem आई है उसकी वेज़े से market डाउन हुए है शियर में भी काफी ज्यादा गिरावट हुई थी और इसके बाद में इसने recover कर लिया है अब ये आगे कहा जाएगा और जिन लोगों को अभी इसमें invest करना है वो क्या करें इसके लिए हम एक चोटा सा technical analysis लेते हैं त पर फरवरी के फस्त वीक से इसमें continuously गड़ोतरी होती चले गई और इसके बाद मैं पहले इसने मेर के second week में इसने 50 days moving average को प्रॉस किया और इसके बाद मैं इसने अगस्त के फस्त वीक में अपने 200 days moving average को प्रॉस किया और आज 50 days moving average लगवर के एक साथ को inside कर रहे है जैसा कि यहां पर मैं आपको जूम करके बता रहा हूं इसका 50 days moving average है यह 158 पर और 200 days moving average है 163 पर तो यहां पर इसने एक breakout लिया था भी लगबग एक हफते पहले और 200 days moving average के यह उपर गया है इसके result अला कि खराब आये हैं लेकिन मैं मानता हूं कि यहां पर टेक्निकली जब दो moving averages होत तो यह एक double support का काम करते हैं और इसी तरह से यह double resistance का भी काम करते हैं तो यहां पर मैं मान के चलता हूं कि यह जो prices है यह इतनी जल्दी break होने वाली नहीं है और इसलिए मुझे नहीं लगता है कि यह share अभी नीचे आने की कोई उमीद है और जैसा कि यहां पर आप देख रह momentum की बात करें तो स्टर्किस्टिक मुमेंटम भी आप देख सकते हैं कि एक काफी strong position में है और अपनी जो 80 की line है उसके लगबग अभी यह trade कर रहा है तो यह थोड़े दिन और वहां पर trade करेगा और इससे बलकि यह ऊपर की और जाने की कोशिश करेगा और यहीं चीज यहां जो pattern है वो काफी दिनों तक बनता है खास करके इस तरह के value shares में तो अभी इसके share के किसी भी तरह के मीचे जाने की उमीड नहीं है और जो लोग इसके इंवेस्ट करना चाहते हैं तो फोड़ा फोड़ा इंवेस्ट कर सकते हैं long term का share है value share है और किसी भी तरह का नुकसान की problem नहीं है तो कि जैसा कि अभी आपने देखा कि जिल लोग उने एक साल पहले इंवेस्ट किया तो 5% का फायदा हुआ है तो यदि आप कम रिस्क में ज्यादा मुनाफ़ा चाहते है long term के लिए तो इस तरह की companies में इंवेस्ट करना एक best सलाह हो दी है अब हम देखेंगे इसका result Q1FY21 का जिसको हम 3 parameters मिलेंगे जो कि है revenue, EBITDA और profit आईए इनको हम बारी-बारी से discuss है सबसे पहले लेते हैं हम revenue यहाँ पर यह एक बड़ी company है और जैसा कि आप देख रहे हैं इनकी revenue Q1FY20 में 29,974 करोड थी जो कि इस पार Q1FY21 में यह 25,283 करोड हो गई है यानि कि इसमे कमी आई है और यह कमी है लगवाद 15,6% की काफी ज्यादा कमी है और यहाँ पर यदि हम इनका business देखें तो इनका जो export business है वो बहुत अच्छा रहा है और इनकी 90% जो इंडिया के जितने भी manufacturer है Aluminium वो अपने 90% capacity के उन्होंना काम किया है और ज्यादा तर जो exporter से 80% export होता है तो इस कंपनी का भी लगवाद 80% export होता है और इस वज़े से इसकी जो भी यहाँ पर इनका जो revenue कम हुई है वो के वल इंडियन मार्केट की वज़े से ही यहाँ पर हुई है और इनकी एक कंप है उन्होंने इस बार दिया है जो कि 327 पर कंका EBITDA उन्होंने दिया है हाला कि सारी दुन्या में यह प्रॉप्लम्स है COVID-19 की लेकिन इसके बाब भी उसने अच्छा result दिया है और खासकर कि इनका जो automotive और speciality market है उसने इसने अच्छे result दिये है और इनको not net profit हुआ है उसमें इसके बाद में हम EBITDA की बात करें तो EBITDA 3769 अच्छा result दिया है और इसके बाद में हम EBITDA की बात करें लास्ट ये इसी क्वाटर में और ये आज 2359 क्रोड हो गया है इसमें काफी ज्यादा गिरावाट आई है लगव 32.6% की इसमें गिरावाट आई है और इनका EBITDA margin है वो 9.3% हो गया है ये इसमें काफी ज्यादा गिरावाट है जोकि इनके जो expenses है वो इनको इंकर करने करोड जो कि अब इस पार इनको लॉस हुआ है 709 करोड का लॉस हुआ है और ये एक अच्छा खासा लॉस है लेकिन ये जो प्रॉब्लम है वो इंडियन ऑपरेशन की मज़े से यहां पर लॉस यहां पर उखाई दे रहा है तो ये था इनका रिजर्ट का अनलेसिस और एक मार्केट को पसंद आये हैं या नहीं तो डाफिनिटली यहां पर एदियम देखें रिवेंड्यू 15 पर से कम है तो मार्केट के एक्सपक्टेशन को से मिस किया है Northwest यहां पर तनवर्ट हो गया एक लॉस में एक बड़े लॉस में जोकि 799 करोड है और ये मार्केट के वागते से यह कैसा ट्रेड कर रहा है तो जैसा कि आप देख रहे हैं आज इसका रिजर्ट आया था 14 दगस को आज इसने एक हाई भी बनाया 189.45 यह रीसेंट हाई है आट दस दिनों का हाई है यानिकी प्री रिजर्ट जो रैली है उसका यह इसने आज हाई बनाया है और इस और यदि हम इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं और यहां पर आप देखें कि FII में ने लगवग 20% का इंवेटमेंट कर रखा है जो इंडस्री का पी रेशो है वो है लगवग 60 के करीब और इनका पी रेशो है 11 यानि कि यह काफी ज्यादा चीप पर इसका डेवलेबल है मार्केट में इसकी बुक वैल्यू है 259.67 और यह प्राइस को बुक काम कर रहा है लगवग 0.72 के करीब इनका डिविडेट डियल भी अच्छा है 0.54 परसेंट और इनका एपिस है वो लगवग 16.77 पर शेयर है फेस वैल्यू वन रूपीस की है और डिलिवरेबल क्वांटेटी इसकी काफी जादा कम है जो लगवग 12.58 परसेंट है फ्रेंड्स आपको यह वीडियो कैसा लगा य और बेल आइपन को प्रेस कीजिए थैंक यू